तेलंगना को नई उन्चाई तक ले जाना चाहते। दाथियों दसकों तक चले तेलंगना आंदोलंग में हजारों लोगों ने त्याक की तपच्या की बलिदान दिये। ये बलिदान तेलंगना के उजवल बविश्य के लिए थे। ये बलिदान तेलंगना के आन, बान, शान के लिए था। तेलंगना आंदोलं इसलिए नहीं चला था कि कोई एक परिवार ये बलिदान तेलंगना के उकाज के सपनों को लगातार कुछलता रहे। तेलंगना आंदोलं इसलिए नहीं चला था कि कोई एक परिवार शाम दाम दन्ड बेद ये रास्ता अपना करके तेलंगना तो तबाह करने नहीं नहीं साधिस करते रहे। ताथियों परिवारवादी पार्टियां भारत की केवल एक सियासी समस्या नहीं है। परिवारवाद और परिवारवादी पार्टियां देश के लोकतंत्र और देश के युवाद दोनों की सबसे बड़ी दुश्मन है। देश्टे देखा है देलंगना के लोग देख रहे हैं कि एक परिवार को समर्पित पार्टियां जब सक्ता में आती हैं तो कैसे उस परिवार के सुदस्या प्रस्टा चार उसका सबसे बड़ा चहरा बन जाते हैं। देलंगना के लोग देख रहे हैं कि परिवार वादी पार्टियां किस तरह अपना विकास करती हैं। अपने परिवार के सदस्यों की तिजोरियां भरती हैं। इस परिवार वादी पार्टियों को गरीब के दर्द की गरीब की तकलीब की न उनको कोई जिलता होती हैं। कोई परवा होती है। इनकी राजनीती सिरुप इस बात पर केंद्रित होती है। एक परिवार लगाता किसी भी तरह सत्ता पर कब्जा करके लूट सके तो लूटता रहे। इसके लिए ये लोग समाज को बाटने की साजी से रखते हैं। जंका का विकास मैं उनकी कोई रूची नहीं होती है। पीछे पन समाज पीछे रहे उसे में उनका बला देखते हैं। साथियों परिवारबात की वज़े से देश के युवाओं को देश की प्रतिभाओं को राजनीती में आने का अउसर भी नहीं मिलता। परिवारबात उनके हर सपनों को कुचलता है। उनके लिए हर दरवाजे बंद करता है। इसलिए आज 21 सदी के भारत के लिए परिवारबात से मुक्ती परिवारबादी पाट्यों से मुक्ती एक संकल्प भी है और एक नईतिक अंदोलन भी है। जहां जहां परिवारबादी पार्टियां हटी हैं उनका अस्त हुआ है। वहां वहां विकास के रास्ते भी खुले हैं। अब इस अभियान को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी तेलंगना के मेरे प्यारे भाई और बैनों की हैं। तेलंगना की जनता की है। साथियों एक और भाजपा की लड़ाई तेलंगना के बविश्य के लिए हैं। तो दूसरी और ये लड़ाई तेलंगना के सम्मान, स्वाबिमान और पहचान की भी है। यहां एरपोर्ट से वहार आते ही तेलंगना की जो हवा मैं मैसूस कर रहा हूं। यह जो मैं द्रश्चे देख रहा हूं। यह तबती धूप में आप लोगों का उसा उमांग देखता हूं। मैं इसके आधा पर कह सकता हूं। कि हमारा संगर्श रंग ला रहा है। पिछले दिनों अलग अलग चुनावों में भाजपा की जीत इस बात का स्पस्त संकेत है। कि तेलंगना में अब लोगों ने मन बना लिया है। कि तेलंगना ने अब बदला पक्का है। कि तेलंगना में अब भाजपात्ताय है। कि साथियों थाजपा ने पिछले आठ सालों में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ देश की निरंतर सेवा की है। गरीब, पिछरा, दलीट, आदिवासी, हमारी माताएं बहने, हमारे अंचोज़े के सारे साथि, भारतिये जनता पांट्री के लिए उनका उतकर्ष ये हमारी आस्ता है। देश का सम्मान, देश के गरीब, मज़ोर और किसान के सम्मान से जुड़ा है। आज गरीब से गरीब व्यक्ति भी सपने देख सकता है, स्वामीमान से जीवन जाने का प्रयास कर सकता है। हमने हर गरीब को सौचा लए देने का वाइदा किया, उसे पूरा किया। हमने गरीब को देश की आर्थिक मुख्यधाना से जोटने का संकर्प लिया, जंदन योजनात आतों के जरीए उसे पूरा किया। हमने गरीब मातों बैनों को दुए से आजादी देने की बात करी। उनके नाम पर उन्हें पक्ता घर देने की बात करी। पूरे देश में आज करोरों गरीबों का ये सपना साकार हो रहा है। आज किसानों के उनके खातों में और खास करके मेरे छोटे किसान भाइवेरों को किसान सम्मान निधी मिल करके उनको एक नई ताकत मिल रही है। मुद्रा योजना और स्वनीजी योजना जैसे प्रयासों से लाखों करोडों युवाओं के लिए स्वरोजगार के आउसर बन रहे हैं। तेलंजना के गरीप, दलीप, पिछडे, आदिवासी और महलाओं को भी इन योजनाओं के लाख का पूरा अधिकार है। लेकिन दुर्भा के से यहाँ इन योजनाओं के नाम मदल कर इन पर भी सियासत हो रही है। आप सियासत करिए जन्ता के दिलों से ना नाम हमारा हटा सकते हैं, ना हमारा नाम मिता सकते हैं। क्योंकि हम गरीबों के लिए जीने वाले लोग हैं। जी जान से गरीबों का कल्याण के लिए समर्पित लोगों के हमारी परंपरा है। साथियों, जब योजनाओं प्रचार और परिवार के प्रिश्टाचार कर शिकार होने नगें। तो उससे सबसे ज्यादा नुक्षान हमारे गरीब भाई बेहनों का होता है। हमारे दलीब, फिडीब, सोचित, वंचित का होता है। वाजपा के काय करताओं का दाइक्वा है। इस सज्चाई को तेलंगरा के हर एक नागरी तक लेकर जाएं। भाई और बेहनों हम सब चानते हैं कि तेलंगरा का सामर्थ क्या है। यहां कितनी संभावना है। हम चाहते हैं कि तेलंगरा तेजी से विकात की रप्तार पकड़े। दाजियों 21 सदी का नया भारत, आत्मनिर्भर भारत और मेकिनिया के सक्नों को लेकर आगे बढ़ा। हमारे स्टार्टप्स आज पुरी दुनिया में अपनी चाहत छोड़ रहे हैं। आज हम दुनिया के तीसरे सबसे बड़े स्टार्टप इकोसिस्टिम है। अभी कुछ दिन पहले ही भारत का सोवा यूनिकॉन हमारे सामने आया है। आज हम एक बार फिर से दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ रही अर्थ लवस्ताव में से एक है। हमारे इस ग्रोथ स्टोरी का सबसे वई भूमिका टेक्नलोलोजी की है। हमारे युवान नौजवान साथी। और बात जब टेक्नलोलोजी की हो और तिलंगना और तिलंगना के युवाओं की शम्ताओं के बिला ये बात कभी पूरी नहीं हो सकती। इस शम्ता के प्रिस्तमान के लिए तिलंगना को एक प्रोग्रेसिव और इमानदार सरकार की जरूरत है। ये सरकार केवल भाजपा ही दे सकती है। साथियों आधुनिक ज्ञान विज्ञान के इस यूग में मैं तिलंगना के लोगों को एक और बात के लिए भी सतक करना चाहता। आज के इस यूग में अभी भी 21 सदिर में जो लोग अंदविश्वास के गुलाम बने हुए हैं वो अपने अंदविश्वास में किसी का भी नुपसान कर सकते। ये अंदविश्वासी लोग तेलंगना के सामर्त के साथ कभी न्याय नहीं कर सकते। चातियों मुझे आथ है जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था तो वहां भी कुछ ऐसे कुछ शहर के ना पहचार मनाती गही थी। कि वह सहर में कोई मुख्यमंत्री जा नहीं सकता है। अगर वहां जाएगा तो उसकी पुर्शी चली जाएगी। भाई जों मैं जंके की चोट पर वही पर जाता था बार बार जाता था। कि मैं भी किन में विश्वास करता हूं मैं तक लगजि में विश्वास करता हूं। कि हाई यह दानों कि मैं तो आज तेलन जना की इस धर्थी से उत्तर प्रदेश के हमारे मुझ्ध मंत्री सिमान योगी आदिव तिनाज जी को भी बढ़ाई देता हूं कि उनके वो तो संत परंपरा से हैं सन्यासी परंपरा से हैं उनके कपड़े और वेजबुजा देख करके कोई भी बात मान लेगा जिब उनके सामने आया कि भवानी जगा पर नहीं जाना चाहिए डिकनी जगा पर नहीं जाना चाहिए योगी जी ने कहा मैं विज्ञान में व विश्वास करता हूं और वो चले गए और दुबारा मुख्यमंत्री भी बने गए अंद विश्वास को अंद विश्वास को इस प्रकान से तवज्जु देने वाले लोग तिलंगना को उसके भविश्य को कभी सुबार नहीं सकते हैं भायों बैनों ऐसे अंद विश्वासी लोगों से हमारे तिलंगना को हमें बचाना है मैं आप सभी वाजपा कायर करताव से कहूंगा हमें पूरी महनत करनी है हमें तिलंगना की जंता की सेवा में कोई कोई कसर नहीं छोड़नी है मुझे पुरा विश्वास है कि भाजपा का हर एक कायर करता इसी उत्साव और समर्पड के साथ आगे भी काम करता रहेगा पेजी से विकास के रास्ते पर चलेगा तुस्त्री करन की राजिनिती से मुक्त होगा परिवारवाजी पार्टी के चंगुल से मुक्त होगा और थाईवे बहनो मैं 2013 वो समय भूल नहीं सकता मैं तो गुझरात का कायर करता था पुरा देश न मुझे जानता था लेकिन हैदराबाद ने एक ऐसा इतिहास रचा था जिसने पूरे हिंदुस्तान की सोच में परिवर्तन लाया था मैं आपको याद दिला मैं जाता हूं हिंदुस्तान के सारवजनिक जीवन में वो पहली घटना थी और हैदराबाद तेलंगरा के लोगों ने करके दिखाया था जब मैं हैदराबाद आया तो मेरा भाशन सुनने के लिए तिकट रखी गई थी पैसे देखर के आई ये सुनने के लिए और मैं देख रहा था तेलंगणा के लोगों ने तिकट खर्च करके इतनी प्रेम बर्शा की थी और उसे वही एक कर्णिंग पॉइंट था कि आज मुझे देश की सेवा करने का मोका मिला है यही है ग्राबाद यही तेलंगणा अम नया इतियाद बना करके तेलंगणा में जल्ला गाणने वाला साथियों मैं आपके परिश्ण की जितनी तालिप करूतनी कम है लेकिन मुझे पुरे विश्वास है ना आप जुकने वाले हैं ना ठकने वाले हैं आप जूजने वाले भी हैं जीतने वाले भी हैं मेरे जाथ वाली भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत खंवाद